बरनाला की अनाज मंडी स्थेत ट्रेक्टर के शोरूम में गतरात चोरो द्वारा चोरी को अंजाम दिया गया दुकान मालिक सुशील कुमार ने बताया कि शनी बार को लॉकडाउन के दौरान उनकी दुकान बंद पड़ी थी परंतु दुपहर में कोई जरूरी कागजात ले टूटा वहीं जाते समय चोर एक लैपटॉप और जरूरी कागजात चुरा कर ले गए शोरूम के मालिक सुशील कुमार द्वारा बताया गया कि चोर छत से सीड़ी द्वारा नीचे आये थे गद्दी पर विछी चादर की सहायता से चोर नीचे उतर कर चले गए इस मौके पर पहुंचे भाजपा नेता धीर जिद्द दाहुर ने बताया कि शहर में चोरों के हौसले बुलंद हो गए हैं और लॉक्डाउन के कारण उन्होंने इस चोरी को अंजाम दिया है उन्होंने मांग की है कि जल्द ही चोरों को पकड़ कर कारवाई की जाए मौके पर पहु जाए मौके जिए अज़ासी सबस्क्राइब पर फिर्द नाम है और पी ताटो मौके जिए अज़ासी सब्सक्राइब भार रख में जी जिने बारने शट्र खोले बिलको ठीक सी जो अंदर बड़े हैं सी इदर साइड़ कि देखिया आज शिशा टुटे बैप यह पर कैश नहीं गया ते बाकी सारे जुरूरी काज़त होगे लैटब हो गया सब्सक्राइब पूरा इंजाम दें दी पूरी कोशिश करी सी असी तहां देखो एही गल कहने हैं जड़ियां है शैर देबिट चोरियां हो रही हैं नहीं हैं कि चोरियां बहुत बद गहीं हैं अ असी समय समय सर्फ पुल्स नो अतला कर दे रही हैं पर ऐस विले जड़ा सरकार्दा जड़ा ते आना हैं बिल्कुल किसे पासे नहीं है और खास करके असी हैं मंग कर दे हैं कि परशाशन आवदी साही तंगना कारवई करके जड़े चोरे हैं चोरी नो जाम दिन देने और नुकसान कर देने निशेडी ने जगा जगा कोम रहे हैं इसे स्कूटर चकर जा रहे हैं और एस वाली एक देशत अला मौद बनेगा बनाने देविट असी एहीं मंग कर दे हैं जड़े दोशें खलाव कारवई के ती जड़े हैं